Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम PLATE TECTONIC THEORY का करेंगे one marker question. Geomorphology में हमें ये चैप्टर पढ़ना है, semester first and geographyhonours। आपको फिजिकल ज्योग्राफी में भी पढ़ना हो सकता है। तो हमारे एग्जाम्स होते हैं और एग्जाम्स में फाइव मार्क्स, टेन मार्क्स के क्वेश्चन तो पूछे ही जाते हैं, ट्वेंटी मार्क्स के भी पूछे जाते हैं, लेकिन उसके अलावा सबसे पहले हमें देखने को मिलता है one marker question. ठीक है, तो वैसे तो मैंने जब ये चैप्टर कवर कराया है, ये चैप्टर कवर अप हो चुका है, प्लेलिस्ट जाकर के चेक कर लेना, वहाँ से ये मिल जाएगा। एंड इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको notes भी मिल जाएगा, तो आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। तो ये जो one marker question है, आप मेरे वीडियोस देख करके वहाँ से भी बना सकते हो, सारी चीज़ें एकदम क्लियरली लिखी हुई हैं, तो आप खुद से भी बना सकते हो। एंड अगर नहीं बनाना है, जस्ट ऐसे ही रिविजन कर लेना है कि हाँ किस तरह से क्वेश्चन हो सकते हैं, तो आप इस वीडियो को प्रेफर कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे कहाँ से, प्लेट टेक्टोनिक्स। अब ये पूरा का पूरा हमारा चैप्टर ही है, तो यहीं से स्टार्ट करेंगे ना। The theory of plate tectonic was propounded. ये जो प्लेट टेक्टोनिक की थ्योरी है, मैंने जब स्टार्टिंग में पढ़ा रही थी तो सबसे फर्स्ट पेज में ही ये चीज़ थी। ठीक है, तो कब ये प्रतिपादित किया गया था? In the first half of twentieth century. First half of twentieth century कहने का क्या मतलब है? नाइनटीन फिफ्टी तक। ठीक है, नाइनटीन हंड्रेड से लेकर के नाइनटीन फिफ्टी तक। ठीक है, उसके बाद है नाइनटीन्थ सेंचुरी, तो क्या एटीन हंड्रेड में ये प्रोपाउंडेड की गई थी, या फिर in the second half of twentieth century. Second half कहने का मतलब है नाइनटीन फिफ्टी से लेकर के ये टू थाउजेंड के बीच में आ गया। ठीक है, तो क्या इसमें किया गया था, या फिर in the twenty first century, या फिर टू थाउजेंड के बाद। तो आप बताओ कि इसमें से कौन सा आंसर होगा। ठीक है, तो आपको याद होगा अच्छे से, जिसने भी एकदम गौर से पढ़ा होगा, तो ये लगभग नाइनटीन सिक्सटीज के time, sixties of twenty, sixties of nineteenth century आपको याद होगा। तो हमारी ये, अ, सॉरी, सिक्सटीज ऑफ नाइनटीथ सेंचुरी नहीं था वो, सिक्सटीज ऑफ ट्वेंटीथ सेंचुरी। ठीक है, सिक्सटीज ऑफ ट्वेंटीथ सेंचुरी था। तो सिक्सटीज ऑफ ट्वेंटीथ सेंचुरी कहने का क्या मतलब हुआ? Second half of twentieth century. ठीक है, तो हमारा आंसर कौन होगा इसमें? Option number D. Next question हमारे पास क्या है? The first scholar to use the word plate. सबसे पहले प्लेट वर्ड का यूज किसने किया था? अब क्योंकि हम ये चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो हमने जब ये चैप्टर पढ़ा, क्वेश्चन तो यहीं से बनने हैं, तो इस चैप्टर में हमने देखा था कि कोई तो एक ऐसा इंसान था, एक ऐसा स्कॉलर था जिसने प्लेट टर्म का यूज किया था रिजिड प्लॉट्स ऑफ लैंड के लिए। ओके, तो ये चीज जब याद होगा तो आप इजीली इसमें लगा सकते हो। आर्थर होल्म्स थे क्या वो, टूजो विल्सन थे, ले पिचोन थे, या फिर डटन थे, कौन थे इनमें से?
जिनको भी याद है कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, नहीं याद है तो फिर आप एक बार इसको देख लेना। ऑप्शन नंबर बी होगा इसका टूजो विल्सन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, अकॉर्डिंग टू, सॉरी यहाँ पे according to most of the scholars होगा। Okay, according most of the scholars the number of major plates on the earth surface is. Okay, earth surface पे बहुत सारे स्कॉलर्स के अकॉर्डिंग, क्योंकि कोई एक स्कॉलर्स आता है कहीं से और वो क्या करता है, कोई एक थ्योरी दे देता है। अब उस थ्योरी के, उस थ्योरी को जब वो देता है तो साथ में वो बहुत सारे डेटा रखता है ताकि उस थ्योरी को सपोर्ट किया जा सके, ठीक है। वैसे ही बहुत सारी चीज़ों की खोज हुई और सपोर्ट में बहुत सारी चीज़ें रखी गई, डेटा कलेक्ट किया गया, जिसकी वजह से क्या करते हैं, बहुत सारे स्कॉलर्स उसको सपोर्ट करते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे क्वेश्चन किया गया है कि किसी एक ने मान लो कह दिया कि हमारे पास क्या है, सेवन मेजर प्लेट्स हैं या सिक्स मेजर प्लेट्स हैं। अब इसके मतलब इसको सपोर्ट करने के लिए उसने काफ़ी सारे डेटाज रख दिए। अब बहुत सारे स्कॉलर्स आते जाएंगे आते जाएंगे, अगर उनको ये डेटा सही लगता है, ये फैक्ट सही लगता है, तो वो भी क्या करेंगे, इसको सपोर्ट करेंगे। तो ये दो चीज़ें हैं। तो अगर बहुत सारे लोगों ने इसको सपोर्ट कर दिया तो आप इसको लगा सकते हो टिक, बहुत सारे ने इसको सपोर्ट किया तो आप इसको टिक लगा सकते हो, ठीक है। तो क्या ऑप्शन नंबर ए ट्वेंटी होगा, क्या सिक्स फाइव होगा, क्या सिक्स होगा, क्या ट्वेल्व होगा, कौन सा होगा इसका आंसर? तो अभी बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे कि दीदी आपने सिक्स तो बताया नहीं, ऑप्शन हालांकि यहाँ पे सिक्स होगा आंसर, ठीक है। बहुत सारे लोगों का कंफ्यूजन होगा कि आपने तो सिक्स बताया नहीं, आपने तो सेवन बताया था। तो हाँ देखो, जब यहाँ पे सेवन नहीं दिया हुआ है तो आप सिक्स में टिक लगाना, क्योंकि जो हमारे सेवन क्या बोल सकते हैं हम, हमारे जो प्लेट्स है, मेजर प्लेट्स सेवन है एक्चुअली, लेकिन जो हमारा साउथ अमेरिकन प्लेट और नॉर्थ अमेरिकन प्लेट है तो उसमें से सिर्फ अगर आप अमेरिकन प्लेट लगाओ, नॉर्थ और साउथ हटा करके सिर्फ अमेरिकन लिखो तो क्या हो जाएगा, एक प्लेट तो कम हुआ ना, तो हम यहाँ पे सिक्स बोल सकते हैं। ओके, तो I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा सबका। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है हमारा, which is the widest set of land mass. इसमें से widest set of land mass कौन सा है? क्या वो अंटार्कटिक है या फिर पैसिफिक है या फिर उसके बाद अफ्रीकन है या फिर अमेरिकन है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें देखना होगा कि ये हमने वैसे भी नहीं बताया, ठीक है, मैंने नहीं बताया ये वाला जब मैं पढ़ा रही थी आपको, लेकिन हम क्वेश्चंस में कर लेंगे तो हमारा जो जो छूटा हुआ है वो भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आपको देखना पड़ेगा एक बार मैप जो हमारा पूरा का पूरा है, उसमें हमारे प्लेट्स बनाए हुए हैं, इधर हमारा साउथ एंड नॉर्थ है, इधर हमारा यूरेशियन प्लेट है, इधर इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, इधर अफ्रीकन प्लेट है, ठीक है। तो आपको बताना है कि सबसे ज़्यादा विस्तृत, मतलब बहुत ज़्यादा भाग में, इधर हमारा पैसिफिक वाला हो गया, तो सबसे ज़्यादा विस्तृत भाग में कौन सा प्लेट है हमारा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा इसका, ऑप्शन नंबर बी होगा पैसिफिक। Okay answer.
आगे हम देखेंगे in which plate does India come under. India कौन से प्लेट के अंदर आता है? यूरेशिया के अंदर, इंडो ऑस्ट्रेलिया प्लेट या फिर चाइनीज प्लेट के अंदर या फिर पैसिफिक प्लेट के अंदर। तो आपको पता होगा कि हमारी, हमारा जो इंडिया है, हमारी जो कंट्री है वो किसके अंदर आता है, कौन से प्लेट के अंदर? इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट के अंदर। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा क्या है? There are blank types of plate margins. जब हम प्लेट मार्जिन्स के बारे में पढ़ रहे थे तो आपको पता होगा कि कितने टाइप्स ऑफ प्लेट मार्जिन्स होते हैं। याद होगा आपको कि कोई था जैसे डाइवर्स कर रहा था एक दूसरे से, ठीक है, कोई था जो क्लोज आ रहा था, कोई था जो ऐसे क्रॉस करके खिसक रहा था। हम्म, तो ये कितने टाइप्स ऑफ हो गए हमारे? थ्री टाइप्स ऑफ। ओके, तो आंसर आपको समझ में आ गया, इसका क्या होगा? थ्री होगा। ओके, आगे बढ़ेंगे हम, क्वेश्चन नंबर सेवन है, which of the following is considered as main evidence of plate tectonic. हाँ, तो एविडेंसेस तो हमने पढ़े हैं प्लेट टेक्टोनिक्स के, जिनके बेसिस पे इसको सपोर्ट किया गया, तो उन एविडेंसेस में इनमें से कौन सा सही, कौन मेन एविडेंस है? Palaeomagnetism, rotation of earth, sea creatures या फिर मरीन डिपॉजिट्स। आंसर कौन सा होगा? तो सबको अच्छे से याद होगा कि इसका ऑप्शन नंबर ए होगा आंसर, पैलियोमैग्नेटिज्म। ओके, तो हम पढ़ेंगे question number eight. Question number eight क्या कह रहा है हमारा? Plate tectonic theory was first published by. अब देखो एक चीज आपको याद रखना पड़ेगा कि यहाँ पे फर्स्ट पब्लिश्ड लिखा हुआ है। जब हम पढ़ रहे थे इस चैप्टर को तो भी मैंने यहाँ पे पब्लिश्ड पढ़ाया था, ठीक है, ना डिस्कवर्ड और फाउंडेड या फिर फर्स्टली यूज्ड बाय ऐसा नहीं बताया था PLATE TECTONIC THEORY, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हुआ? क्या टूजो विल्सन थे वो, डब्ल्यू जे मॉर्गन थे, डटन थे या फिर मैकेंजी थे, कौन थे? तो पब्लिश्ड की अगर जब भी बात आएगी तो पब्लिश्ड किया किसने था? डब्ल्यू जे मॉर्गन ने। Okay, sea floor spreading was first propounded by. Sea floor spreading भी था एक एविडेंस में, तो सी फ्लोर स्प्रेडिंग जो है हमारा वो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? ले पिचॉन, टूजो विल्सन, प्रोफेसर हैरी हेज और डटन, कौन थे इनमें से? तो इसका आंसर होगा option number C, Harry Hayes, ठीक है। इतना हो गया क्लियर हमारा। अब हम लास्ट क्वेश्चन देख लेंगे एंड उसके बाद आप अपने से कोशिश कर सकते हो एमसीक्यूज बनाने की। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है हमारा? Who is known as the father of plate tectonic. Plate tectonic के फादर की बात हो रही है यहाँ पर, डिस्कवर की बात नहीं हो रही है, ठीक है। प्लेट टेक्टोनिक हमें पता होना चाहिए, आप देखोगे जब भी गूगल सर्च करोगे या फिर मतलब मोस्ट ऑफ द स्कॉलर्स का ये मानना है कि जो आइडिया है प्लेट टेक्टोनिक का वो कहाँ से आया है, जब और जो हमारे अल्फ्रेड वेगनर थे, जब इन्होंने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी जैसी चीज़ दी थी तो उसी टाइम से ये जो प्लेट टेक्टोनिक है वो चलता आ रहा है, लेकिन किसी ने भी इसे अच्छे से रिप्रेजेंट नहीं किया था या फिर ये वर्ड, ये टर्म यूज नहीं किया था, इस तरह से हुई थी, ठीक है। तो कौन माना जाता है इसका फादर, इसका जनक, तो वो है अल्फ्रेड वेगनर, ठीक है। आंसर समझ में आ गया सबको। अब जब पूछे जा, पूछा जाएगा कि पब्लिश किसके द्वारा किया गया था, तो उसमें हम लिख सकते हैं डब्ल्यू जे मॉर्गन, ठीक है। यहाँ पे क्या है, फादर डायरेक्टली पूछा जा रहा है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे आंसर, अल्फ्रेड वेगनर, ठीक है। तो इतना हो गया हमारा कंप्लीट, टेन क्वेश्चन हमने कर लिया है एंड आई होप आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। आप खुद से भी ट्राई कर सकते हो, जो भी मैंने पीडीएफ वगैरह बनाया है और जो मैंने पढ़ाया हुआ है वहाँ से आप देख करके खुद भी क्वेश्चंस क्रिएट कर सकते हो। Okay, so thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फाइव मार्क्स टेन मार्क्स के क्वेश्चन के साथ। Thank you so much. अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो please don't forget to like, comment, share and subscribe.